नहाई खाय के साथ आज से महापर्व छट की शुर्वात होगी अंबिकापुल में हर वर्ष धुमधाम से सुरे की उपासना का महापर्व छट मनाया चाता है नदी और तालाबों के किनारे छट रती महिलाई ढरते और रुकते सुरे को अर्ग देंगी बतादे कि छट घाटों पर तैयारिया पूवी हो गई हैं गुनगटा नदी के तड़ पर हजाबों की संख्या में उंबिकी महिलाओं की भीड़ भी दिख रही है छट व्रतियों के लिए गुनगटा नदी तड़ पर विशेश तैयारी की गई है गुनगटा शाम शवा समिती हर वर्ष की भाति इस वर्ष भी अपने पूरी वाइलेंटेर के साथ पूरी शक्ति से स्रमदान करते हुए पिछले पंदरा दिनों से हम लोग काम कर रहे हैं और समिती ने घाट की शफाई से लेकर के नदी की शफाई तक सब पामो को कर लिया है और आब इंते जार है चटवर्थी माताएं आएं यहां पे बहुत बहतर तरीकेशे वो लोग निर्वाद रूप से अपना पूजा करें कहीं उनको दिक्कत न हो हम लोगों ने हर वर्ष की भाति इस वर्ष भी हमने चट घाट में टोकन सिस्टम रखा जिसको लोग पसंद कर रहा है और पिछले साली 1100 सुपला का बेवस्ता था इस बार 2100 सुपला हम लोग यहां पर बेवस्ता दिये हैं कि 200 चटवर्थी माताएं भी अपने परिवार के साथा है तो उन्हें कोई दिक्कत न जाए और 15-1700 से अधिक कूपन जो है दोतीन जगा से कूपन कटते हैं कट चुके हैं और अभी भी डिमांड लगाता रहे तो मेरे रुकता है कि पूरा घाट फुल हो जाएगा और कुछ और हमने एड़ किया है स्रधालों को लगता है कि गुनगुट्टा श्याम श्याम श्यामति कुछ नयाद देगी इस बार जो जूपते सुर्य को जिस दिन अर्थ देते हैं उस दिन कुया करते हैं उस दिन शाम को हमने एक बहुत अच्छा यहां बैंड का आयोजन किया है जिसमें भक्तिगीत के साथ में उसमें कारिक्रम होगा चटवर्ती माताओं के साथ में और आठ तारीक के सुबह बनारस के पंडी जी लोगों के माध्यम से यहां पर गंगा आर्थी जो हर वर्स होती है तो गंगा आर्थी का भी आयोजनार तारीक के सुबह पांच बजे से सुरू हो जाएगा तो अच्छा से अच्छा देने का में प्रयास किये हैं सर और हो भी गया है लगवग पिछले साल तो तिस चालिस हजार लोग आय थे इस है कि हम लोग इस बार इकीस सो सुपला का व्यवस्ता किये हैं पिछले बार ग्यारा सो था इसलिए भीड बढ़ेगी और जितना अधिक से अधिक हो सके हम लोग मतलब अच्छा से अच्छा व्यवस्ता देने का प्रयास जी नया देखने को मिलेगा जबलपूर से बैंड आ जो भी रूपते हैं उनके लिए समीती मतलब अपने तरफ से अच्छा से अच्छा उनको व्यवस्ता देने का प्रयास करते हैं